नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। मां दुर्गा के सातवें स्वरूप मां कालरात्रि की पूजा विधि हम आपको एक दिन पहले बता रहे हैं ताकि आपसे पूजा में कोई गलती ना हो। मां के इस रूप की पूजा करके कैसे आप अपने शत्रु और विरोधी को भी शांत कर सकते हैं, इस विषय पर हम आज खास बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं कि मां कालरात्रि का क्या है खास महत्व। देखिए, नवरात्र के सातवें दिन मां दुर्गा के कालरात्रि रूप की पूजा की जाती है। इनका रंग काला होने के कारण ही इन्हें कालरात्रि कहा गया है और ये तीन नेत्रधारी है, परंतु ये भक्तों का हमेशा कल्याण करती है, अतः इन्हें शुभंकरी भी कहते हैं। माता कालरात्रि पराशक्तियों यानी काला जादू, जादू टोना की साधना करने वाले जातकों के बीच बेहद प्रसिद्ध है। इस दिन जो लोग काला जादू या जादू टोने संबंधित जो भी उपाय करना चाहते हैं, इस दिन ऐसे लोग भी ऐसे उपाय करते हैं। माँ की भक्ति से दुष्टों का नाश होता है और ग्रह बाधाएं भी दूर होती है। मैं आपको बता दूं कि माँ की रूप बहुत भयंकर है, लेकिन यह शुभंकरी है, ये भक्तों का हमेशा कल्याण करती है। अब हम आपको बताते हैं कि माँ दुर्गा ने कालरात्रि का रूप आखिर क्यों लिया। देखिए, असुरों को वध करने के लिए दुर्गा माँ बनी कालरात्रि। देवी कालरात्रि का शरीर रात के अंधकार की तरह काला है। इनके बाल बिखरे हुए हैं और इनके गले में विद्युत की माला है। इनके चार हाथ है, जिसमें इन्होंने एक हाथ में कटार और एक हाथ में लोहे का कांटा धारण किया हुआ है। इसके अलावा इनके दो हाथ वर मुद्रा और अभय मुद्रा में हैं। इनके तीन नेत्र हैं तथा इनके श्वास से अग्नि निकलती है। कालरात्रि का वाहन है गर्दभ यानी गधा। अब हम आपको बताते हैं कि माँ कालरात्रि का क्या है विशेष मंत्र, लेकिन उसके पहले हम आपको बताते हैं कि माँ कालरात्रि की पूजा करके कैसे आप अपने शत्रु और विरोधियों को शांत कर सकते हैं। अगर आपके आसपास आपके पड़ोसी आपके शत्रु है या आपके ऑफिस में कोई आपके शत्रु है तो निश्चित रूप से आप उन शत्रुओं को शांत कर सकते हैं। लेकिन शत्रुओं को नाश करने की प्रार्थना आपको नहीं करनी है, शत्रुओं को शांत करने की प्रार्थना करनी है माँ से आपको। इसके लिए देवी के सामने रात के समय घी का एक मुखी दीपक जलाएं तथा गुड़ का भी भोग लगाएं। एक सौ आठ बार नवार्ण मंत्र एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय बिच्चे पढ़ते जाएं और एक एक लौंग अर्पित करें। यानी अगर आप एक लौंग अर्पित करें तो लौंग अर्पित करते समय नवार्ण मंत्र एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय बिच्चे पढ़ते हैं।
इसके बाद फिर दूसरे लौंग के साथ भी आपको नवार्ण मंत्र पढ़ना है। इसके साथ आपको एक एक करके एक सौ आठ लौंग माँ को अर्पित करना है और हर एक लौंग के साथ नवार्ण मंत्र का जप करना है। इस तरह से एक सौ आठ लौंग जमा हो जाएगा, जिससे आप अग्नि में जला दें। इसके बाद शत्रु विरोधियों को शांत करने की प्रार्थना करें माँ से। निश्चित रूप से आपके शत्रु और विरोधी शांत हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि माँ कालरात्रि का क्या है विशेष मंत्र। देखिए, पूजा की शुरुआत कालरात्रि की देवी स्तुति से की जाती है। देवी स्तुति है, या देवी सर्वभूतेषु माँ कालरात्रि रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसके बाद माँ का जो बीज मंत्र है, बीज मंत्र का भी आपको कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। बीज मंत्र है क्लीम एम श्रीम कालिकाय नमः। इसका दूसरा बीज मंत्र भी है ओम देवी कालरात्रिये नमः। इसके साथ साथ माँ कालरात्रि का जो महामंत्र है, मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं कालरात्रि दुर्गाय नमः। तो देवी की स्तुति करने के बाद आपको बीज मंत्र की जाप करना है, उसके बाद महामंत्र का भी जाप करना है और ये मंत्र कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करनी है, तब जाकर आपका पूजा संपूर्ण होगा। अब हम आपको बताते हैं कि Navratri के दिन अगर आप एक खास उपाय करेंगे तो आपको इंटरव्यू में सफलता अवश्य मिलेगी। अगर आप इंटरव्यू देते देते थक गए हैं तो ये उपाय करें, निश्चित रूप से आपको इंटरव्यू में सफलता मिलेगी और आपको नौकरी भी लग जाएगी। तो करना क्या है, नवरात्र में किसी दिन अपने सामने पीला कपड़ा बिछाकर उस पर एक सौ आठ दानों वाली स्फटिक की माला रख दें। इस पर केसर व इत्र छिड़क कर धूप दीप दिखाकर इनका पूजन करें और इस मंत्र का जप करें जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूं। मंत्र है ओम ह्रीं बागवादनी भगवती ममकार सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। अब मंत्र की जाप विधि क्या है, देखिए, मंत्र का जाप आपको 31 बार 11 दिनों तक लगातार करना है। Navratri में आप किसी दिन शुरुआत कर लीजिए और इसकी शुरुआत करने के बाद लगातार आपको 11 दिनों तक 31 बार इस मंत्र का जाप करना है जो मैंने आपको बताया है। इससे माला सिद्ध हो जाएगी और ये माला विजय माला में कन्वर्ट हो जाएगा। जब भी आप किसी इंटरव्यू में जाएं तो इस माला को पहन कर जाएं या अपने जेब में रख कर के जाएं। ये उपाय करने से इंटरव्यू में सफलता की संभावना 100% बढ़ जाएगी, 100% बढ़ जाएगी। अब हम आपको बताते हैं कि माँ कालरात्रि की क्या है पूजा विधि। देखिए, माँ कालरात्रि की समान पूजा विधि में माँ के समक्ष घी का दीपक जलाएं।
माँ को लाल फूल अर्पित करें, साथ ही गुड़ का भी भोग लगाएं। माँ के मंत्रों का जप करें जो मैंने आपको बताया है। अगर हो सके तो दुर्गा सप्तशती का भी पाठ करें। भोग लगाए गुड़ का आधा भाग परिवार में बांटे और बाकी आधा गुड़ किसी ब्राह्मण को दान दे दें। काले रंग का वस्त्र धारण करके या किसी को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से पूजा ना करें। इसके साथ साथ हम आपको बताते हैं कि मां कालरात्रि को क्या विशेष भोग लगाएं। देखिए, इस दिन भगवती की पूजा में गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके ब्राह्मण को दान दे देना चाहिए। ऐसा करने से पुरुष शोक मुक्त हो जा सकता है और स्वास्थ्य भी आपका उत्तम हो जाएगा। अब हम आपको बताते हैं कि देवी कालरात्रि की पूजा करने से क्या होता है विशेष लाभ। देखिए, देवी कालरात्रि की पूजा करने से शत्रुओं और विरोधियों को नियंत्रित करने के लिए इनकी उपासना अत्यंत शुभ होती है। इनकी उपासना से भय, दुर्घटना तथा रोगों का नाश हो जाता है। इनकी उपासना से नकारात्मक ऊर्जा तंत्र मंत्र असर नहीं करता है। ज्योतिष में शनि नामक ग्रह को नियंत्रित करने के लिए मां कालरात्रि की पूजा अद्भुत परिणाम देती है। इसके साथ साथ मां कालरात्रि का जो संबंध है उस किस चक्र से है? देखिए, मां कालरात्रि व्यक्ति के सर्वोच्च चक्र सहस्त्रार चक्र को नियंत्रित करती है। यह चक्र व्यक्ति को अत्यंत सात्विक बनाता है और देवत्व तक ले जाता है। इस चक्र तक पहुंच जाने पर व्यक्ति स्वयं ईश्वर ही हो जाता है। शनि ग्रह का संबंध इसी चक्र से होता है, अतः शनि को मोक्ष कारक भी कहते हैं। अगर शनि ग्रह आपको परेशान कर रही है, आपके कुंडली में शनि ग्रह अच्छे नहीं है, तो इनकी पूजा करने से शनि से संबंधित जितनी समस्याएं हैं उन समस्याओं से भी आप निजात पा सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं Navratri के इस खास दिन कैसे आप अपने शनि ग्रह को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं, कैसे शनि से संबंधित सारी समस्याओं से भी आप छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आपको करना है, माँ के सामने घी का दीपक जलाएं, माँ को लाल फूल अर्पित करें और साथ ही साथ माँ को गुड़ का भी भोग लगाएं। पहले देवी के मंत्र का जप करें। मंत्र है ओम देवी कालरात्रि नमः। इस मंत्र का कम से कम आपको 108 बार जप करना है। इसके बाद जो शनि के दो मंत्र है, इन दो मंत्रों में से किसी एक मंत्र का आप जप कर सकते हैं। मंत्र है ओम शं शनिश्चराय नमः या ओम प्राम प्रीम प्रोम शह शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का भी कम से कम आप 108 बार जप करें। निश्चित रूप से आपकी जो शनि से संबंधित जो समस्याएं हैं वो समस्याएं दूर हो जाएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि उनके ज़िंदगी में अगर शत्रु या विरोधी है या इंटरव्यू में सफलता नहीं मिल पा रहा है या शनि ग्रह से संबंधित कोई भी समस्या है तो इन समस्या से वो भी निजात पा सकेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।